सलाम और प्रणाम। आज ये मुलाकात में हमारे साथ है राखी सेहगल, जो नेशनल ट्रेड यूनियन इनिशिएटिव की एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर भी हैं और पूरे हरियाणा गुड़गांव में जो Manesar बेल्ट कहा जाता है कामगारों के पूरे संघर्ष के साथ जुड़ी हुई है। राखी जी, ये मुलाकात के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
अभी हाल में मारुति वर्कर्स के मतलब का चुकादा आया है Court से, गुड़गांव सेशंस Court से, उसमें तेरह कामगारों को उम्र कैद की सज़ा और 117 कामगारों को एक्विट किया गया है। बीच में बेल भी उनको शायद नहीं मिला था ये पूरे संघर्ष के दौरान। ये जजमेंट को आप कैसी देखती हैं उसके ऊपर, और ये जजमेंट में जो लिखा गया है, एक तो मतलब कि ये केस को लेकर कितने कितने पुरावे थे, कितना एविडेंस था, और दूसरी बात जो एक तरह का विदाउट एविडेंस का जो जस्टिफिकेशन दिया गया जजमेंट में, उसके बारे में कुछ आप कहेंगे?
सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि ये जजमेंट पूरी तरह से जो है पूंजीपतियों के पक्ष में लिखा गया है। उनके क्योंकि बेल ना देने का कारण और इस तरह का जजमेंट देने का कारण दोनों एक ही है कि हमारे जो विदेशी इन्वेस्टर्स हैं वो जो है आके यहाँ पे निवेश कर सकें, तो उनको कॉन्फिडेंस देने के लिए कि आप यहाँ आके निवेश करिए, ये जजमेंट बेसिकली उस लिए किया गया है। और इसमें जिस तरह से जो है बचाव पक्ष ने अपने पूरे तर्क रखे और दिखाया कि कोई एविडेंस नहीं है, जो हमारे कानूनों में एविडेंस एक्ट है उसके तहत कोई एविडेंस नहीं है। जो उन्होंने अलेजली बोला कि हथियार हैं, उन्होंने कहा कि मारुति के ही अपने फैक्ट्री के जो है डोर बीम्स और शॉकर से जो है लोगों ने जो है अटैक किया था, लेकिन जो उन्होंने एविडेंस के तौर पे पेश किया उसमें ना मारुति का स्टैंप है, जो साइज़ होता है वो भी एकदम गलत है, जो उन्होंने उस टाइम लिखा था कि इतने बरामद किए गए हैं वो भी अच्छा, अगर बरामद किए भी गए थे तो इनका कहना है कि मारुति की फैक्ट्री में उस वक्त 19 जुलाई 2012 में कोई चोरी नहीं हुई थी। फिर सडनली चार्जशीट के टाइम जो आप कह रहे हो 1000 से ज़्यादा जो है चोरी हो गए थे। आप कह रहे हो कि वर्कर्स को जो है हमने जब अरेस्ट किया, चाहे हिसार कैथल रेवाड़ी से किया हो या मा, मा, मारुति फैक्ट्री के पास से उनके कमरों से लिया, उन सब के पास वो डोर बीम्स और शॉकर्स थे। तो कोई इतना पागल तो नहीं है कि वो अपने साथ लेके जाएगा, खास करके अगर उसने कुछ इस तरह का कार्य किया हो।
ये संघर्ष जो रहा है, चाहे वो मारुति का हो या प्रिकॉल का हो या होंडास का हो, मारुति सुजुकी के अंदर ये जो संघर्ष में खासियत क्या है, मतलब एक ऐतिहासिक और खासियत क्या है, ये आप जरा समझाइए।
हम्म। बिल्कुल, देखिए जो प्रिकॉल और होंडा के जो स्ट्रगल्स रहे, जो संघर्ष रहे, वो भी बहुत महत्वपूर्ण थे, क्योंकि वो ट्रेड यूनियन का बनाने का जो अधिकार है उसको लेके थे कि हम सर उठा के और रिस्पेक्ट के साथ काम कर सकें उसको लेके था, जो हमारे काम करने की परिस्थितियाँ हैं उनको सुधारने के लिए था। और कहीं ना कहीं जब हम मारुति पर आते हैं, ये सारी बातें तो थी ही, और जो बहुत सबसे महत्वपूर्ण है कि हम इन सब वायलेशंस को जो है, उल्लंघनों को तब तक जो है हम सुधार नहीं सकते जबकि हम, जब तक हमारा अपना संगठन नहीं होगा। लेकिन जो ये अटैक इनके ऊपर इतना ज़ोर शोर से किया गया और अभी तक किया जा रहा है, वो इसलिए क्योंकि जो वहाँ के परमानेंट वर्कर्स हैं, जो स्थायी कर्म श्रमिक हैं, उन्होंने जो है अपने ठेका मजदूर भाइयों के साथ मिलकर उन्होंने कहा कि हम तो परमानेंट वर्कर हैं, हम स्थायी श्रमिक हैं, मगर जो हमारे साथ प्रोडक्शन में, जो कि वैसे ही कॉन्ट्रैक्ट लेबर एक्ट का उल्लंघन है, लेकिन फिर भी जो हमारे साथ काम करते हैं उनको समान वेतन और समान बेनिफिट्स मिलने चाहिए। इस बात पे वो अड़े रहे और उनकी पहले दिन से यही मांग थी। ट्रेड यूनियन बनाने का भी उनका जो पूरा संघर्ष था वो यही था कि एक तो हमें जो, क्योंकि देखिए वो ठेका मजदूर को कम पैसे देकर उनसे ज़्यादा काम करवा के उनकी आ, क्या एक तरह से अगर आप कहें कि उनकी जो वल्नरेबिलिटी है उसका फ़ायदा उठा के आप जो हो परमानेंट वर्कर्स को भी जो है दबा रहे थे। तो वर्कर्स को तो ये बात समझ में आ रही थी, तो उन्होंने एकजुट होके आवाज़ भी उठाई।
आप एक तरह से ये समझाएँ हमारे दर्शकों को कि मजदूर का जो संघर्ष है, एक डिग्निफाइड मतलब काम करने के लिए, ये जो मतलब एक तरह का मेक इन इंडिया कैंपेन हो या जो भी आप अलग अलग कैंपेन्स हो जिसे हम इन्वेस्टर को हम बुला रहे हैं हमारे, और हमें चाहिए कि हमें इन्वेस्टर चाहिए, तो इन्वेस्टर आए भी और अधिकार
भी मिले
भी मिले मजदूरों को और अधिकार का उल्लंघन न हो, इस तरह मजदूरों के हकों के ऊपर हमला न हो। इसका मतलब आप नौजवान और समाज को कैसे समझाएँगे कि इस तरह का डिग्निफाइड लेबर का मतलब क्या है?
डिग्निफाइड लेबर का मतलब मेरे हिसाब से तो ये है कि और और जो हमारे मज़दूर इन संघर्षों में बार बार कह रहे हैं कि हमें आप अपना बंधुआ मज़दूर मत समझिए, कि हमें भी वो नागरिक हक है कि हम अपनी आवाज़ उठाएँ और शांतिपूर्वक जो है आपके सामने रखें, फिर वाद विवाद हो, संवाद हो आपस में, और फिर हम एक नतीजे पे पहुँचे कि ये फैक्ट्री कैसे चलेगी, आपको कितना प्रॉफिट होना चाहिए, हमें कितना वेतन मिलना चाहिए, इसमें हमारे काम के आ, आ, क्या कहते हैं घंटे कितने होने चाहिए, दायरा क्या होना चाहिए, वगैरह वगैरह। तो ये तो आप एक, अगर आपके पास डेमोक्रेटिक इंडस्ट्रियल रिलेशंस फ्रेमवर्क है तो उसमें तो आप एक डेमोक्रेटिक क्या कहते हैं रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर सकते हैं मालिक और कामगार के बीच में।
लोकशाही तरीके से।
और अगर ऐसा आप नहीं करें करते हैं तो, और ये तो हम सभी चाहते हैं ना कि हम थोड़ी ना चाहते कि हम, चाहे वो आपके घर में काम करने वाली महिला हो, आपका ड्राइवर हो, कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करने वाला हो, रेस्टोरेंट में काम करने वाला हो, या वो जर्नलिस्ट भी हो आपके जैसे, हम सब चाहते हैं कि हमें थोड़ी सी स्वतंत्रता और आज़ादी हो अपने कार्य के क्षेत्र में। हमारे साथ रिस्पेक्ट के साथ बात की जाए और हमें भी अपनी बात रखने का मौका दिया जाए। हम बंधुआ मजदूर नहीं हैं, हम नागरिक हैं, we are citizens of this country. यहाँ आज का श्रमिक ये कह रहा है।
पत्रकार ने ये संघर्ष को और बाकी कामगारों के संघर्ष को किस तरह पेश किया समाज को, और इसमें
पहले तो पेश ही नहीं किया। <laughs> पहले तो पेश ही नहीं किया, फिर जब पेश करते हैं तो वो भी मालिकों की और पूंजीपतियों की भाषा में ही उस, उसको पेश करते हैं। यहाँ तक कि वो जो पेड न्यूज़ वाला सिस्टम है, जो कंपनी का प्रेस रिलीज़ होता है वही उठा के वही वर्जन आप छाप देते हैं, छाप देते हैं। आपको दिल्ली से Manesar जाने के, की दूरी जो है आप तय नहीं कर पाते हैं जाके पूछने के लिए कि आजकल तो मोबाइल फ़ोन हर वर्कर के पास है, उन्हीं से पूछ लो कि उनका वर्जन क्या है कहानी का। छापो तो सही, कुछ तो छापो। और फिर आप बट you also आप जिस तरह से जिस लेंस से वो वर्ग का जो अंतर है, क्योंकि हमारे जर्नलिस्ट जब तक उस वर्ग से नहीं है, अगर आप देखें इंटीरियर्स के जो स्ट्रिंगर्स हैं हमारे, वो जिस तरह से कवरेज करते हैं और जो हमारे स्टूडियो में बैठे या दिल्ली के एसी ऑफिसेज में बैठे साथी कवर करते हैं, तो उसमें एक अंतर भी होता है, जितना मर्जी वो सहानुभूति उसमें जो है जताने की कोशिश करें।
उस वर्ग से नहीं। राखी जी, ये जजमेंट के बाद भी और उसके पहले भी संघर्ष को बहुत साथ भी मिला है और आज भी कोई कामगार ये पूरे बेल्ट में संघर्ष को छोड़ नहीं रहा, तो इससे बहुत उत्साह की बात है, मतलब एक उम्मीद की भी एक किरण नज़र आती है।
जी। बिल्कुल।
तो ये संघर्ष आगे कैसे चलेगा और आगे क्या होगा?
आगे अब ये तो यूनियन वहाँ की बैठ के तय करेंगी, मगर जो अब तक उन्होंने डिसीजंस लिए थे जिस दिन ये जजमेंट आया है, मारुति के सारे ग्रुप्स के उनके जो पा, पांच प्लांट है, सारे कामगारों ने एक घंटे का टूल डाउन किया। इसके बावजूद कि मैनेजमेंट ने जो है नोटिस लगाया था कि अगर आप एक घंटे का टूल डाउन करोगे तो आठ दिन का वेतन आपका कटेगा। इसके बावजूद साथियों ने, उनमें बहुत गुस्सा और रोष है, उन्हें लगता है कि जो हमारा एकदम संवैधानिक बेसिक फंडामेंटल राइट है ट्रेड यूनियन बनाने का, वो अगर आप हमसे, हाँ, वो अगर आप हमसे छीन कर हमें बंधुआ मजदूर बनाने की कोशिश करेंगे तो ये कोई भी नहीं सहेगा।
उसी पे हमला है।
और एक तो ये बात है। दूसरा, बहुत ही स्पॉन्टेनियसली देश भर के मजदूरों ने जो है पहले दिन से इस संघर्ष का साथ दिया है। उन्होंने भी खाने का बहिष्कार किया था और रोज़ कहीं ना कहीं से हमें सूचना मिल रही है, ना केवल यहाँ से, जापान से, कोरिया से, अमेरिका से, कि श्रमिक वर्ग वहाँ का भी जो है प्रोटेस्ट, सॉलिडारिटी प्रोटेस्ट कर रहा है। आगे की रण, आज तेईस मार्च को भगत सिंह की शहादत दिवस पे जो है मज़दूरों ने वहाँ पे चलो Manesar करके जो है रैली निकालने का और पब्लिक मीटिंग, पब्लिक सभा करने का, जो आम सभा करने का निर्णय लिया है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि सेक्शन 144 वहाँ पे लगाया हुआ है और पुलिस हमसे ज़्यादा तो पुलिस ही होगी वहाँ पर।
आ, लेकिन फिर भी मज़दूरों ने तान तान लिया, ठान लिया है कि वो इसका जवाब देंगे, वरना उनको सबको दिख रहा है कि अब इसका जवाब नहीं दिया, जैसे कि उस दिन पब्लिक मीटिंग में भी साथी कह रहे थे, अब इसका जवाब नहीं दिया तो आ, आने वाले दिनों में हम में से को, किसी को भी जो है आ, उठा के जेल में इस तरह से जो है जीवन भर के लिए जो है बंद कर दिया जा सकता है। हम सबके तो सब श्रमिकों का ये कहना है कि ये तेरा और जो पूरा मारुति का संघर्ष है ये केवल मारुति के मजदूरों के लिए नहीं, पूरे मजदूर वर्ग के लिए जो है ये लड़ाई लड़ी जा रही है, इसलिए सबकी भागीदारी इसमें है।
बहुत बहुत शुक्रिया राखी जी बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।